तो डिज्नी प्लस Hotstar जो कि एक टाइम पे इंडियन ओटीटी मार्केट का जलता सितारा था, अब बस जल के ही रह गया। लाइक फाइनली अब कुछ नंबर्स आए हैं एंड नंबर से काफी ज्यादा क्लियर हो गया है कि क्यों डिज्नी प्लस Hotstar इंडिया में अब एग्जिस्ट नहीं कर सकता है एंड reliance का टेक ओवर करना काफी ज्यादा नेसेसरी था। वेल, सबसे पहले तो Hotstar के लिए सबसे खुशी की बात यह है कि जब से उन्होंने आईपीएल के राइट्स खो दिए हैं, जिंदगी में पहली बार उनके सब्सक्राइबर्स ऊपर गए। हाँ, मतलब उनके लगातार गिरते सब्सक्राइबर्स को फुल स्टॉप मिला है। जो सब्सक्राइबर्स उनके लास्ट टाइम 37.6 मिलियन थे, अब वो बढ़ के 38.3 मिलियन हो चुके हैं, तो कुल मिला के 3% का जंप आया है। लेकिन फिर भी Hotstar का बिकना इसलिए जरूरी है क्योंकि ये जो सब्सक्राइबर जंप आया है वो 315 मिलियन डॉलर के लॉसेस पे आया है।
जी हाँ।
हाँ, एक और नंबर आगे आए हैं जिसमें ये रिवील हुआ है कि डिज्नी प्लस Hotstar ने वर्ल्ड कप से 315 मिलियन डॉलर्स के लॉसेस कमाए।
फ्री में
स्ट्रीम किया, पैसा भी लिया, लेकिन तब भी जाके बात नहीं बन पाई। आईपीएल खोने के बाद भी डिज्नी के पास और भी स्पोर्टिंग इवेंट्स हैं, लेकिन जिसमें अपनी जनता को कोई इंटरेस्ट नजर नहीं आ रहा है। एंड डिज्नी ने अपनी स्ट्रेटेजी भी चेंज करी थी जिसपे वो कंटेंट पे ज्यादा ध्यान दे रहे थे क्योंकि उनका Hotstar सिर्फ स्पोर्ट्स के दम पे चलता था। तो अब जाके वो स्पोर्ट्स और कंटेंट का बैलेंस तो आया था, लेकिन आते आते काफी देर हो गई क्योंकि reliance भैया पहले आ गए। इतने सारे लॉसेस डिज्नी से अब बर्दाश्त नहीं हो रहे एंड इसी महीने में जाके reliance के पास डिज्नी प्लस Hotstar का कंट्रोल आ जाएगा। अब वो सब कैसे होगा वो काफी ज्यादा अनक्लियर है एंड इस पे मेरी थ्योरीज वाली वीडियो जरूर आएंगी, कल आ जाएगी, आज आ जाएगी। So stay tune and Instagram पे Hollywood Blockbuster India को फॉलो करना मत भूलना।